Welcome back to Streamers. आज हम Punjab के Kurali आए हैं और आपको Swami Shiv Swaroop Ashram दिखाएँगे। Swami ji का जन्म केरल में अरविंद नाम से हुआ था। कक्षा नौ की एक घटना से प्रेरित होकर इन्होंने अध्यात्म का रास्ता चुना। अपना घर छोड़कर यह मध्य प्रदेश के खांडवा में पहुँचे और पूरे भारत के धार्मिक स्थलों पर जाने का निर्णय लिया। ऐसा ही करते करते वे 1946 में Kurali पहुँचे। कहते हैं कि वे अस्वस्थ होने की वजह से कुंभ मेले में नहीं जा सके थे। तब Ganga मैया ने स्वयं इस आश्रम में आकर Swami ji को दर्शन दिए थे। लोगों का मानना है कि इस हैंडपंप से Ganga का पानी बहता है, इसलिए शायद इन्हें Swami Shiv Swaroop और Kailash धाम भी कहा जाता है। 2000 में Swami ji की मृत्यु हो गई। ये है उनकी कुटिया, जिसे अब काफ़ी मॉडिफाई कर दिया गया है, पर आज भी आप देख सकते हैं कि वे यहाँ कैसे अपना सरल जीवन व्यतीत कर रहे थे। इस कक्ष में उनकी समाधि है। यहाँ इनके भक्त बैठकर अपना ध्यान एकत्रित करते हैं, Swami ji को याद करते हैं तथा उनकी सिखाए हुए ज्ञान को भी याद करते हैं। यहाँ Swami ji की खराव भी रखी गई है। इस कक्ष के दूसरे कोने में इनका आसन, झूला, कमंडल और कपड़े आदि भी रखे हुए हैं। ये ब्रह्म ऋषि श्री शालिग्राम जी महाराज की प्रतिमा है। इनके कक्ष के साथ है ये पीपल का पेड़, जिसने इस कुटिया को भी सहारा दिया हुआ है। आश्रम के पर्यावरण काफी शांतिपूर्ण है। ये देखिए कैसे ये दो पेड़ जुड़कर बीच में एक ब्रिज बनाते हैं। कहते हैं इस पेड़ के नीचे बैठकर Swami ji अपना ज्ञान बांटते थे। इसी पेड़ के नीचे शिवलिंग भी है तथा कांवर यात्रा का कांवर भी रखा हुआ है। आश्रम के बीचों बीच है ये मंदिर श्री सिद्धेश्वर महादेव। त्योहारों पर इस शिवलिंग को बहुत ही सुंदर तरीके से सजाया जाता है। Swami ji का वाहन कक्ष, यहाँ उनकी गाड़ी रखी हुई है।
आश्रम की एंट्रेंस के बाद ये द्वार आपको कुटिया की ओर लेकर जाता है। इसी के बाहर है एक लंगर हॉल और रुद्राक्ष के पेड़। रुद्राक्ष दर्शन के द्वार से झांकने पर आपको रुद्राक्ष के पेड़ तथा फल नजर आएंगे। मुझे रुद्राक्ष के हरे फल नजर आए थे जो कुछ ऐसे थे। इसी के साथ हमारा व्लॉग यहाँ समाप्त होता है। फिर मिलेंगे अगले व्लॉग में।